तेरे बिना जिंदगी से कोई शिकवा। मैं नहीं गाऊंगा, मुझे पता है मैं बहुत बकवास गाता हूँ, लेकिन ऑनेस्टली जो सुरों की हमारी मल्लिका हैं MENUKA POUDEL जी, उन्होंने इस हफ्ते दो गाने गाए और दोनों में फाड़ दिया। कौन सा कौन सा दो गाने थे? जिंदगी का सफ़र है ये कैसा सफ़र, ये दूसरा था, पहले वाला पहला था। तो भाई ये गाना मेनुका ने जब गाया, देखो मैं गा रहा हूँ तो तुम्हें बंद करने का मन कर रहा ना वीडियो, लेकिन अगर मैं बात करूँ MENUKA POUDEL की, वो गाना अगर तुम लोग सुन लोगे ना तो कसम से बंद करने का नहीं, उसको चालू रखने का मन करेगा कि 24 घंटे वो गाना चलता रहे। इतना डिवाइन परफॉर्मेंस। वहाँ पे इसके क्रिएटर यानी कि किशोर कुमार सर के बेटे अमित कुमार जी आए थे इस शो के अंदर, इस एपिसोड के अंदर, और जब मेनुका ने ये दो गाने गाए, अमित कुमार सर ऑलमोस्ट रो दिए। उनकी आंखों की वो नमी हमें महसूस हो रही थी, उनके दिल का वो दर्द जब वो अपने उस एरा को फील कर रहे थे, आज के इस यो वाले ज़माने के अंदर भी कोई ऐसा गा सकता है, ये सोच के उनको जो हैरानी फील हो रही थी, शायद वो हैरानी हमें काफ़ी दिनों से फील हो रही है। और हम हमेशा बात करते हैं मेनुका के बारे में, जब भी उसकी कोई एक ऐसी परफॉर्मेंस आती है जो ना तो सिर्फ आपको मेजमराइज कर दे बल्कि आपको ऐसा फील करा दे कि भाई तुम क्या सुन रहे हो यार। लेकिन अगर मैं बात करूं मेनुका की इस परफॉर्मेंस की, इसने ना तो सिर्फ दिल जीता है बल्कि उस एरा में ले गई जहाँ पे लता जी, आशा भोसले जी गाया करती थी, कविता कृष्णमूर्ति जी गाया करती थी, किशोर दा गाया करते थे, मोहम्मद रफ़ी साहब गाया करते थे। मतलब जब भी हम मेनुका को सुनते हैं ना तो वो ऐसे मन करता है कि वो मोमेंट्स रीलिव हो रही हैं, ठीक है। तो यही चीज़ अमित कुमार जी के साथ भी हुई। एंड इस बार क्या परफॉर्मेंस करी है मेनुका ने। I think मैं ऐसे ही बोलता नहीं हूँ कि मेनुका एक स्टार परफॉर्मर है, वो जेन्युइनली एक स्टार परफॉर्मर है। और अगर तुम्हें डाउट है ना तो ये परफॉर्मेंस जिसने नहीं देखी अभी तक जाके देख लेना, तुम्हें विश्वास हो जाएगा कि what potential this literally small little girl have in her, कि वो किस लेवल पे जाके परफॉर्म कर सकती है। भाई इतना प्राउड फील होता है, इतना प्राउड फील होता है कि म्यूज़िक मरा नहीं है, जिंदा है। मैं मानता हूँ आज की डेट में हम आर्टिस्ट को फॉलो करते हैं, हम अच्छे अच्छे रैपर्स को फॉलो करते हैं, बड़े बड़े डी एच एच आर्टिस्ट को फॉलो करते हैं, वो अपने लेवल पे अच्छे हैं, वो अपना लेवल पे अपना काम करते हैं। बट ये जो सोल ऑफ म्यूज़िक है, जिसकी ओरिजिन के बाद ये सब म्यूज़िक इंडस्ट्री इतनी एस्टैब्लिश हुई, अगर मैं बात करूँ ना इसका ज़िंदा रहना बहुत ज़रूरी है बिकॉज़ ये एसेंस है। बिकॉज़ कहा जाता है every ten years there is a new circle which comes back. तो मतलब अगर हम म्यूज़िक की बात करते हैं, ये सर्कल, ये कल्चर धीरे धीरे जाता है, फिर एक टाइम के लिए दूसरा आता है, फिर वो कल्चर इवॉल्व होके वापस आता है। तो वो चीज़ है, ज़्यादा टाइम नहीं है इसको कि हाँ हम लता जी और किशोर दा के गानों को हम दोबारा सुनेंगे, वैसे गानों को हम दोबारा सुनेंगे, बट हाँ लेकिन अगर ऐसे आर्टिस्ट रहेंगे तो हमारी उम्मीद जगी रहेगी कि ये गाने हमें दोबारा और इस तरीके के गाने हमें दोबारा सुनने को मिले। बाकी आपका क्या विचार है प्लीज़ मेरे को ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में। और मेनुका फाइनल में पहुँचे, ना सिर्फ पहुँचे बल्कि जीते इंडियन आइडल इस बार, ये मेरी दिल से दुआ है। बाकी आपका बताओ, आपका क्या ख्याल है, कमेंट सेक्शन ओपन है। Will see you in another video guys, मिलता हूँ बहुत जल्दी। एंड टू मेनुका, इसी प्रकार गाते रहिए, हमारी तरफ से आपको सपोर्ट आता रहेगा। जय हिंद।